We have with us Mr. Ram Niwas. It has been alleged that Mr. Ram Niwas uh, and his entourage yesterday beat up some common people who refused to give way to his vehicle. Let us try and sp- find out from him what is his position on the entire matter. Ramniwas ji ये ऐसा आरोप लग रहा है कि आपने कुछ जो लोग रस, आपकी गाड़ी को रास्ता नहीं दे रहे थे और उसमें महिलाएँ भी थी और बच्चे भी थे उनके साथ में मार पिटाई की आपके लोगों ने और उनको बंदूकें दिखा के धमकाया।
हाँ जी हाँ ऐसे था भाई जी, असली बात तो ये है, सोलह तारीख को पंडित चरणजी लाल की पुण्यतिथि थी। हम वहाँ से आ रहे थे, साढ़े छह बजे हमारे को जींद आते हुए। हम पटियाला चौक से जैसे मुड़े, मुड़ते ही फाटक है। जैसे हम फाटक के ऊपर आए, फाटक खुली, उसी टाइम खुली थी, जाम लगा हुआ था। इस साइड में ट्रकों की लंबी लाइन खड़ी थी। तो हमारी गाड़ी ऐसे आई, मेरी गाड़ी का और ट्रक के बीच में छह फुट की, पाँच छह फुट की गैप था, खाली। मेरा गनमैन जैसे गाड़ी रुकी, रुक, रुकते ही मेरी ताकी के बराबर में खड़ा हो गया और ट्रक की तरफ इशारा किया, भाई आप रोक लीजिए, हम गाड़ी को निकाल रहे हैं। तो पीछे से एक रिट्ज कार आई, हम नहीं जानते थे कौन है वो। रिट्ज कार आई, उसने गनमैन को मेरी गाड़ी के आपकी गाड़ी के बीच में मान ले बीच दिया। वो गनमैन बेचारा ऊपर न भी आया, उसका पैर दाब दिया कार ने, कार ने पैर दाब दिया तो वो भाज के उस गाड़ी के पीछे पीछे भाग गया। तो दो किले दूर जाके मान ले उस गाड़ी को उसने रुकाई। रुकते ही जैसे ड्राइवर उसका उतरा, इसके गनमैन का एक हाथ में तो गन थी, एक हाथ खाली था, तो उसने उतरते ही उसकी गलपट्टी पकड़ ली। मैंने देखा गलपट्टी, मैंने कहा तू आगे चल गाड़ी, ड्राइवर को मैंने कहा गाड़ी आगे आगे फाटक पार हमारी गाड़ी, लेकिन मेरी मेरी गाड़ी बीस तीस फुट आगे जाके रोक दी। मैं गाड़ी में बैठा रहा, मैंने पीछे मुड़ के देखा, शीशे में लाइट जला थी, साढ़े छह का टाइम था। मैंने देखा भाई गनमैन का मान ले तीन महिलाएँ थी उसके अंदर, दो भी आदमी थे, पाँचों लोग उसका लाग रहे थे। उसकी वर्दी फाड़ दी, उसकी जाकट थी वह फाड़ दी थी और उसका थप्पड़ लाख मुक्के मारने मारने लग रहे थे और यहाँ पर उसका चोट भी लगी गनमैन के। मैंने ड्राइवर का छोटा ड्राइवर भाग के गया, उसको छोटा, उसकी भी गलपट्टी पकड़ ली उन लोगों ने। तो फिर वो छोटा छोटू के आगे मैंने कहा बैठ जाओ, लड़ाई का कोई फायदा नहीं है, आगे हम पुलिस को सूचित करेंगे। मैं गाड़ी में बैठते सौ नंबर दबाया, कोई सूचना नहीं हुई। आगे मैं नाका पर जाके आधे किलोमीटर जाल के आगे नाका था, उस नाका मैंने गाड़ी रोकी, रोक के मैंने कहा भाई ऐसे ऐसे हमारे साथ बदतमीजी करी इन लोगों ने और मेरे गनमैन के इन्होंने कपड़े पाड़ दिए, मेरे गनमैन का चोटें मारी, बेइज्जती कर दी पाँच आदमियों। उन्होंने नाका नुका लगा, नाका पे पाँच दस मिनट बाद में गाड़ी आई, उसको उन्होंने रोका, बजाने की भी कोशिश भी करी, ताकि वहाँ पर ऐसी कोई बात नहीं थी। उन लोगों को पता था भाई ये MLA Barwala, मेरे को बाद में पता लगा जब मेरा गनमैन मेरे को कहने लगा गाड़ी में, बोले ये लोग ये कह रहे थे हम जानते हैं घोड़ेला है MLA है, क्या बात हो गई है तो कुमारी, बोले हमको दिक्कत वाली बात नहीं। तो उन लोगों की ये रंजिश थी भाई एक आम आदमी MLA बना हुआ है, क्यों सीएम साहब ने और सोनिया गांधी जी ने मेरे को टिकट दे दी, लोगों ने वोट दे दिए, मैं एक आम आदमी MLA बन गया, मैं तो एक दुकानदार आदमी हूँ। तो इन लोगों की ये तकलीफ है, क्यों बना हुआ है, जनता मेरे साथ है।
Ram Niwas जी देखिए, ये तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है। अभी आपने मिसेस गांधी का भी नाम लिया, आपकी पार्टी का नारा है कि Congress का हाथ जन जन के साथ। बहुत लोग ये बात मानेंगे नहीं जो आप कहना चाह रहे हैं कि उन्होंने मारपिटाई करी और उनके उन लोगों का ये दावा है कि उनके कपड़े फाड़ दिए गए, महिलाओं के साथ बदसलूकी हुई, मार दिया गया, चोट दी गई। और अब एक और दावा है कि आपके प्रभाव के चलते, आपके इन्फ्लुएंस के चलते पुलिस जो है सही तरह से कार्रवाई नहीं कर रही है।
ऐसे था जी, मैं बताऊं बात, पुलिस कार्रवाई कर रही ना कर रही, पुलिस तो दौड़े नहीं थे, दौड़े तो मैं था। आप एक देखो भाई जी, एक इनकी पार्टी है, इनकी पार्टी का नाम है लोकदल, वो की एक झगड़ेलू पार्टी है। तो इन्होंने खुद ही झगड़ना शुरू किया, इन्होंने एक सरकारी कर्मचारी की वर्दी पाड़ दी, इन्होंने ये नहीं देखा कि एक विधायक भी है, जनता का चुना हुआ।
तो आपका मतलब वो लोग आम लोगों के अलावा आपको लगा है वो पॉलिटिकल पार्टी के लोग हैं?
बिल्कुल, जब भी उन्होंने ये किया, वे मेरे को तो बाद में गनमैन बैठा, जब मेरे को पता लगा बोले हम जानते घोटाला, और बल्कि वो, वो Barwala के रहने वाले हैं। भाई मैं तो सबको नहीं जानता, क्यों मेरा हलकम तो मान ले तीन लाख लोग रहते हैं, मैं तो नहीं जानता, लोग मेरे को जानते भी Ram Niwas है, क्यों लोगों ने चुन रखा है। तो वे लोग जाने थे पीछे से गाड़ी लेकर, उनको पता है चार सौ पैंतीस इंडीवर Ram Niwas घोड़ी ले गाड़ी है। जब वे बार बार कह रहे हम जानते हैं, बोले कुमार MLA बड़े क्या बात होगी।
एक बात बताइए, आप अपनी तरफ से पुलिस वालों को और परिवार वालों को कम से कम ये बात तो बोलेंगे, देखिए झगड़े में आप बीच में नहीं थे, ये आपका दावा है, आपका गनमैन जरूर था, तो आप ये तो कम से कम कहिए कि वो ईमानदारी से कार्रवाई करें।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल दावा, हाँ बिल्कुल
ईमान और ये आपने इस तरह के निर्देश दिए पुलिस वालों को?
बिल्कुल ईमानदारी से कार्रवाई करें, बिल्कुल दिया एसपी साहब को मैंने निर्देश, मैंने कहा एसपी साहब मेरे गनमैन की डॉक्टरी कराओ। आज मैंने पंजाब केसरी अखबार में देखा सुबह सुबह, उन्होंने एक आरोप लगा रखा है भाई MLA ने दारू पी रखी थी, गनमैन ने दारू पी रखी थी, ड्राइवर ने दारू पी रखी थी। भाई मैंने गनमैन का नहीं पता, भाई कभी जिंदगी में पी कि नहीं पी, उस दिन तो नहीं पी रखी मेरे पता है, ठीक है। उसके अलावा मेरी कहता हूं मैं, मेरे परिवार के अंदर पच्चीस सदस्य इस मकान में रहते हैं, आज तक हमने जिंदगी में बीड़ी भी नहीं पी। दारू तो एक बहुत बड़ी बात है, बियर तो बहुत बड़ी बात है, पानी, पानी के अलावा नहीं पी।
आप आप चुने हुए नेता हैं, तो अब आप ये तो बात ठीक है कि आपका दावा है कि वो लोग सामने वाली पार्टी के लोग थे, बट फिर भी अब आपको ये तो देखना चाहिए कि पुलिस जो है बराबर ईमानदारी से कार्रवाई करे जो भी घटना हुई, और आपके प्रभाव में आपसे डर के, आपसे दब के उन लोगों के खिलाफ ज्यादती ना करे।
हाँ जी, किसी के साथ जाती नहीं करे, ये मेरा वादा है। मैं हर रोज मान ले जनता के बीच में रहता हूं चौबीस घंटे। आज तक का मेरा रिकॉर्ड है तीन साल के अंदर, एक मेरा रिकॉर्ड भी कटवा लीजिए आप Barwala के अंदर, आज तक सात इक्यावन मैंने किसी को प्रदर्शन नहीं कराई। मैं एक बात कहता हूं, किसी का झगड़ा हो जाता भी एस एच ओ साहब इनका फैसला करा दीजिए, ना कभी मैं हॉस्पिटल में, ना मैं किसी की बदली कराता, मैं कभी रंजिश की भावना रखता नहीं, मैं छत्तीस बिरादरी को समान।
आप पुलिस को निर्देश देंगे?
बिल्कुल दे रखा मैंने निर्देश। उन्होंने गलत किया, पुलिस ने भी अगर मारे गनमैन के ऊपर तेईस की धारा लगाई, बिल्कुल गलत लगाई है। एक सरकारी मुलाजिम की वर्दी पाड़ना, सरकारी मुलाजिम को मारना, गनमैन मेरे पास खड़ा है, ये देखो इसके आंख ऊपर मुक्का मार रखे है। कोई जचने वाला
तो, तो आप अपनी तरफ से इस पूरे मसले में ये आ, कोशिश आपकी जरूर रहेगी कि आपके प्रभाव, आपसे डर करके कम से कम कोई काम ना हो।
मेरे से कौन डरा, मैं तो एक आम आदमी भाई, लोगों ने वोटों से बनाया, मैं आम आदमी, मेरे से कोई डरने वाली बात नहीं, ना मैं किसी को डराता।
और आपका ये कहना है कि वो लोग प्रतिद्वंदी पार्टी के लोग हैं।
बिल्कुल।
Congress MLA from Barwala in Haryana, Ram Niwas, defiant while speaking to Times Now.
Remember, uh, Congress MLA Ram Niwas and his gunmen have been accused of beating up occupants of a car, including women. The MLA and his gunmen had allegedly thrashed the family as their car had not given way to the MLA's vehicle. The family, remember, yesterday blocked Hisar Jind Road to demand action against the Congress MLA. But the MLA continues to be defiant. Uh, interestingly, only gunman and driver have been booked in the case and not the Haryana MLA. The MLA is saying that the police action, even against his gunmen, is inappropriate.